वीके न्यूज राश्ट्र के नाम मनोज अस्थाना समाजवादी पार्टी से जुड़े और दीपक राय राजनीतिक विशलेशक के तौर पर हमार साथ जुड़े सबसे पहले मैं मनोज अस्थाना जी के पास जाना जाओ मनोज पूर्वान चल को लेकर एक बड़ी सौगात आज भारतिय जनता पार्टी के ओर से दी गई समाजवादी पार्टी ये दावा करती है कि उसका ही एक्सप्रेस वे है जिसके आपने आधार शीला रखी थी और उस पर भारतिय जनता पार्टी अपना लेबल चिपका रही है उस पर कुछ राजनीती करने की कोशिश भी की गई, समाजवादी पार्टी गई, कारे करताओं के और से सांकेतिक तोर पर उसका शुभारम करने की भी कोशिश की गई लेकिन आज की जो तस्वीर है, क्या ये जो पूर्वान चल का एक्स्प्रेस वह है हकीकत तो यही है कि भारती जन्ता पार्टी ने इसे पूरा किया है, क्या ये चुनाव में आपको लाब दे पाएगा? मनोज जी, जी मनोज जी बुलिए, अवाजारी जर, शायद मनोज जी कुछ तकनीकी दिक्कत है, मैं अनिता जी के पास जाना चाहूँगा, अनिता जी एक बड़ी शुरुवात की गेवर महां से चुनावी बुगिल प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने फूका है, जाहिर तोर पर ये विकास की एक इबारत तो है, लेकिन निशाने पर पूर्वांचल का वोटर है, क्या ये जो सौगात है, ये वोटों में तब्दील हो पाए ये तो है निशाने चुनाव के समय विकास हो रहा है, ये चुनाव के समय में पटा-पट जादू की छोईच रहा है, ये पहले सी त्यार हो रहा था हूँ तयार हो गया, और सबसे बड़ी बात है, आज जो समाजवादी पाल्टी कहती है कि हमारत हो हम तो ये कहना चाहेंग कि आपको शायद मालूम होगा जब अटर जी की सरकार थी, वो मेशे ही कहते थे, सड़क से सड़क को जोड़ो, नदी को नदी से जोड़ो, दिल को दिल से जोड़ो, ये भारत है, भारत में एक हो करो, ये हमारा सिधात है, हम उच सिधात के वावादी लोग हैं, ये तेरा और मेरा जात और पात और ये सब बटवारी की राजीती जो कर रहे हैं, ये सब करना छोड़ें और जनता के लिए काम करें, और हम जनता के लिए काम कर रहे हैं, और सबका साथ सबके विकास का काम कर रहे हैं, इसलिए इसमें वोट ताबिर होगा, नहीं होगा, ये जनता त आप जब ना आपकाट रहा है है, तो हम ने तो पहले भोल दिए की सरकार है, नहीं नहीं पहले प्रदान मिंतरी तो अधियर जवारलान लेरु जी, उन्होंने फिर इसकी स्थापना वो तो तो पहने को तो फिर कॉंग्रेस इस परक्लेम कर देगी मैं क्या कह रहीuters, मैं यही सो चाह रहीं हूँ, कि आप विकास की रफतार को देखे, विकास को देखे, विकास की कार नहाद करते divor कार, को आगे बढ़ा रही है, यह जंता को मौदी सरकार, योगी सरकार किसल है काम कर रही है, और हम सब का साथ, सब का विकास, भूर नहीं कर दूं है का मकले का यह कोरें हिसे पहले नहीं के भी थे कहा गांने कमोंस्टर शिम चेयंुन मुडाने नती ἄसा कभ्ष नहींmor है जाट। मुप्षी जी नहीं हमेशा हमारे मोडी जी चींड और हमारे योगी जी झी ने विपस्ट का काम विरोध करना नहीं होता है। विपस्ट का काम विरोध करना नहीं होता है। विपस्ट काम विरोध करना नहीं होता है। विपस्ट काम विरोध करना नहीं होता है। चुनाव के मद्दे नजर ये बताने की जरूरत नहीं है। राजनीतिक विशलेशक के नाते आप समझ सकते हैं। 117 सीटे यहां से आती है। और पुराना अगर हम इतियास उठा के देख ले चाहे मायावत्ती अगर सत्ता में आई हो। अखिलेश सत्ता में आये हो। या फिर योगी आधित्यनात सत्ता में आये हो, भारती जन्ता-पार्टी सत्ता में आये हो पिछली बार, तो पुर्वांचल का बड़ा योगदान था, जहां जिसने पुर्वांचल में सीटे ज्यादा जीती, वो सत्ता पर काबीज हो गया, तो उसी को साधने की एक कोशिश ह आये होसा है? सब्सक्राइब बनाएगा और दूसरी तरह आप देखिए पीजेटी कोई ऐसी एंजीय तो है नहीं है एक जाज़ितिक पार्टी है तो यह प्रॉफिट भी इसमें देखते कोची करेगी अगला चनाव चार मेने बाद चनाव है तो अगर इस तो हाइलाइट करने की पोशिश करता है मैं कोई गलिट नहीं मानता है है सब फायदा सब को होना है और अकलेश यादो नहीं बात सही कि मैई 2015 में इसका इनॉस्विट किया था लेकिन अगर योगी आधितनाच पीजिए अगर तीन साल में इस प्रजेक्स पूरा किया है बहुत बड़ी बात है और रिकार टाइम में पूरा गिया है उसका फायदा मिलता है एक तो इसकी काफ नहीं होती है और दूसरी सब जंदी बंदेर से और्दगी विकास को जो है एक जफ्तार मिलती है तो मेरा ख्याल है सायद इसे बीजेपी जो है इन पुर्वांचल और भी जो एक्स्प्रेसवे पे हैं वो अपने जीत का जो है जो है जो है दोड़ाना चाहेगी और उसको खायता मिलेगा एक बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे भी है जो लखनों से ज जरीए ही सत्ता का रनवे निकालनी की कोशिश की जा रही है हाला कि आज अगर हम देखे पुर्वांचल में तो दो तिन चीजे बहुत पॉइंट आउट करने वाली चीजे थी सबसे पहली बात ये दिपक जी की जो योगी आधित्यनाथ की और से जो मोमेंटो दिया गया प आज मतलब एक तरह से संदेश है कि विकास की तो बात होगी लेकिन विकास के साथ साथ हिंदुत की भी बात होगी और रास्टरबाद की भी बात होगी क्या ये संदेश देनी कि इस चुनाओं में यही मुद्दे रहने वाले आप तरह सही करें देखिए बीजेपी जो है विजेपी हाथों बोने चीज है एक तो विकास का जो उनके पास एक अधियार है दूसरी तरह हिंदुत का तो दो लोगा उप प्रिव करेंगी अब यह डिपेंड करता है विपक्ष का वो किस तरफ जो है बीजेपी के अगर व पावी तरहिके से यह उठा दीपाया इंके पास ही तरह से कोई गोठा लेकर कोई मुद्दा नहीं आए तक पास तरह में उठा पाए तो इसका एक तरह से बीजेपी के फ्रेवर जाएगी और जिस्ती पॉसित चीज है वो तो चाहेगी बीजेपी इसको उठावे क्योंकि वो जन्ता से जुड़ा होता है वो जन्ता की संग्याम में आता है उसका फाइदा जो है चुनाओ में किसी पार्टी को मिलता है चलिए चलिए अनिता जी हमारे साथ है अनिता जी जाहिरत और पर बात विकास की हो रही है विकास के मुद्दे की हो रही है एक्सप्रेस वे च बारतिय जनता पार्टी का और इंफ्रास्ट्रक्चर के जरिये विकास के जरिये सत्ता तक आप जाने की कोशिश करते हैं लेकिन चाहे अटल बियारी वाजपी की सरकार हम ले ले तो कही न कही जो एक शाइनिंग इंडिया का जो नारा दिया गया था सत्ता में वो परिवर्ति उत्तर प्रदेश में भी काटे की टकर बताया जा रहा है समाजवादी पार्टी के ओर से जोर लगाया गया है तो क्या यह जो एक्स्प्रेस भे हैं यह सत्ता का रनवे बन पाएंगे आपके लिए सत्ता पाने हमारा लक्ष नहीं था समाज सेवा हमारा लक्ष समेशा रहा रहा है वो हम करते हैं लिए समाजवादर है वो हम करते थे, करते हैं और करते रहेंगे, चाहे सत्ता में रहें या ना रहें, अलग बात है, सत्ता में रहने के बाद हमारा कार सोड़ा ज्यादा अच्छे सो जाता है, पूरी जनता जानती है, लेकिन हमारा मूल करता है, मूल जो कार है, शुरू से जो माया है, वो जनता के है और आज भी हमने विकान साथ चाहिए अज एरपोर्ट हो आज विश्वी ध्याले हो आज एक्स्वेश वे हो लिए हो इस अज़ निर्मान हो रहा है जो भी गौव में गौव में हो रहे हैं आवास दे रहे हैं जो भी जोड़ना दे रहे हैं वो जनता के अंसीम चोड़ता जो दीन द्यार उपादधाय जी का सपना था अंतियोदे वाला हम उसको पूरा करने में लगे हुए हैं तो कि हमारी जो अनिता जी आपने कहा अंतियोदे वाला जो सपना है उसे पूरा करने में आप लगे हुए हैं आप सेवा करना चाहते हैं घरीबों की लेकिन मेंगाई के घाव है गरीबों पर लगे इसको दबा पाएंगे देखिए ऐसा है महिंगाई अगर आप कहते हैं महिंगाई यह हम भी मानते हैं लेकिन आप उनकी इंकम भी साफिर बड़ी है और सबसे बड़ी बात है पटोर के दाम अभी घटे भी है और और एक सी मैं और कहना चाहूंगी जब हमारा विकास कार बड़ा की करोना कार में देखिए दो साल इतना बैक गेर लगा है पूरे विच में लगा है और दीरे दीरे आर्थी वरस्ता दीरे ओर ठीक हो रही है और हमें उमीद है कि आते आते ओर ठीक होगी आप देखे भारत का नाम हमारे मोधी जी जी ने पूरे विच बड़ा पर एक ऊपर जाके रज़िया भारत आज एक अपनी अलग पैचान बनाए हुए है यह हमारे मोधी जी जी वह भी परधान मंत्री थे उन्होंने किया मैं यह नहीं कहते हैं कि मोधी जी ने इसको शिखर से पहुचाया है ने ने अनिता जी यह टीक है कि भारत का नाम विष्व में उचा हुआ है लेकिन जनता जो है वो त्राही-थ्राही कर रही है अगर आप उनसे बात करें तो कह रहा है कि सिलेंडर महेंगा हो गया, तेल महेंगा हो गया, तो इनको कैसे डील करेंगे आप, क्या एक्स्पेस में की चमक जो है, वो डील कर पाएंगे, आपने सही का, तेल के डाम कम किये, लेकिन चुनाव से पहले, विपक्स तो कह रहा है कि चुनावी दाव है आपका चुनाव से पहले आपने पहले लूख लिया अगर आज अगर आप तेल के दाव देखेंगे महराज की सरकार में देख लिए पंजाब में देख लिए राज़ता हमारे यहां से ज्यादा रेख है उनके हमारे उत्तरपरदेश में बहुत कमोस में की हो बताना चाहूंगी कि सबसे बड़ी बात यह है कि जो आज हम काम कर रहे हैं वो जन्ता के लिए गरीबों को प्री में राशन दे रहे हैं दो साल से बराबर प्री में राशन देना बड़ी बात होती है चोटी बात नहीं होती है यह मोधी जी की आज एजना वोग को प्री में राश्टन सबकों दे रहे हैं और आप और इसने करोना काल में नितों आज करोना से लोग कम मरते भूख से ज़्यादा मरते यह मोधी जी ने संबाद तो इस इसको जनता भी देख रही है ऐसा जब देख घर में आपको एस को जुके नहीं थे और यही चीज मोधी जी ने जुकना नहीं सीख है काम सवनास आज हमें भूख जोर नहीं है कि जगह जगह देख जाएनगे वन्ना आप आप मेलपोर्ट पे जाते थे रेल्वे ने जाते थे तो कोई लवारी चीजों को ँड़ चुई हैं अ कुछ यह न लेकिन जो मुद्दे हैं उन मुद्दों से जनता जो है उन मुद्दों को तो उठाई रही है विपक्ष जो है उन मुद्दों को उठाई रहा है आप विकास की बात कर रही है आपने जो किया है लेकिन यह सामने है कि महेंगाई बढ़ी है और वो क्या चुनाओं में प्रभा से मनुच जी मैंने समय नहीं पूट पूछा था आप्रवान्छल गार्न फायान प्ररदेश का टा का स स्यासत का रास्ता सहसे रहाइं प्रदानमंत्री नरेंद्र मोधी नें कई परिशाल हमले समाजवादी पार्टी के ओंपर किये परिवारभाद की बात की माफियावाद की बात की वहीं पर दूसरी और इस एक्स्प्रेस वे पर आप अपना कबजा का बताते हैं यह कहते हैं कि हमारी देन है यह तो भारती जनता पार्टी ने कैंची दिल्ली से ले आए फीता लखनव से ले आए मनोज जी जी आवाज आ रही हैं जी मैं यह कह रहा हूं मनोज जी कि क्या लखनव एक्स्प्रेस वे के रास्ते जो सत्ता का रास्ता खोजा जा रहा है सत्ता तक पहुंचने की जो कोशिश हो रही है समाजवादी पार्टी ने प्रदानमंत्री मोदी के पहले ही साइकल चला के उसका सांकेतिक एक तरह से शुभारंब कर दिया क्या ये पूरवाणचल की जनता नहीं समझती है कि किसने बनाया ये कौन किसका इस परहख है जनता सब जानती है और जनता इंपिजार कर रही है 2022 के विधान सबाचनाव में और सब प्रस्चत जीत हमारी हो ली है समाजवादी पारी जिस्के आ रही है क्यों तो प्रस्चत जानता जानती कि कि वियर लोग लोगों को मन भचाने के लिए महना इसे अलग करेंगे बेरोजगारी इस इन मुद्बे बात करना काई पर अब सब् fand not 1 ऐसलिए बनाया गया गया हैं इसलिए बना गया ताकि महत इसे ढट यात हट जाए नहीं फरस प्रेव को सफना हमारे अखले चादय का था और शोस से लोगया है लगनु आरहे कर रहा है हैं एक्सप्रेस्वे समाजवादी पार्टी की सरकार में बना एक्सप्रेस्वे मायावती की सरकार में बना योगी आतित्यनात ने तो दूसरा एक्सप्रेस्वे उनका तयार होने वाला है दिसंबर में उसका भी शुबारम करेंगे बुंदेल खंड एक्सप्रेस्वे तीसरे एक्सप्रेस्वे को शिलान्यास करनी की तयार है गंगा एक्सप्रेस्वे की तो वो तो कहेंगे कि हमने तो तो कैये यह जो एक्सप्रेस वे है सपना अखिलेज जी ने देखा ता बनाया किस ने भारती जन्दा पाटी ने बनाया यह तुमानेंगे योगी सरकार ने बनाया अच्छा बात सोच की है जो अगले जादवजी सोच के है वही तो यह लोग आके काम कर रहे है इसी सोच की यूदिन में जब यूदिन के समय तो यह पाफ काल होगा तो कहीं भी हमारे वीमान उतर सके इस क्वालिटी लेविल पर जाते हैं उन्होंने अगले ज्यादवजी के सोच रखी और लखनो अगरा एक्प्रेस में उन्होंने इसी तर्ट पर बनाया था तो यह सोच है ना यह सोच कहां बढ़ाएंगे सोच और विजन की अगर बात करेंगे तो स्वरणीम चतुरभुज जो योजना है यह तो अटल बियार इवाजपी के सरकार में उनका ड्रीम थी उनका सपना था तो भारतिय जनता पार्टी तो यह क्लेम कर सकती है लेकित अपना अपना है और इस परकार को ऑना वह जरूरी है तो 2022 की विदानसाबादी चुनाओं में जनता तय करेगी क्योंकि जनता ही तय करती है कि नेता काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं और उसी आधार पर वोटिंग होती है नहीं किया जा रहा है कि नहीं कर रहे हैं इनको गरीबों से कितना प्रेम है मैं बता सकता हूं कि जब दोजार चोटर में कॉंग्रेशियर सरकार के इंदे से गई तो कि इनका प्रेम है कि श्लेंडर आज हजार पार कर गया इतना सथा अठार डॉलर पर बैर रहे हैं ने अनिता जी मैं आपके बास आ रहा हूं वह बोल ले अपने अपने बारी में बोले एंप मैं आप से पूछी कहिए कहना चाहरी इस चीज का जवाब दीजे मैं आप से तिन कीजे पूछना मेंड़ पहला सवाल यह है कि यह पूछे की सिलेंडर के दाम क्यों बढ़े जब पूर ओयल इतना सफ़ता है तुछियां के अंदर उसके बाद डीजल पेट्रोल के दाम क्य कि यही दिक्कत हो जाती है टोकना पड़ता है आप डबल स्टैंडर्ड वाली बात करते एक तरब गरीहों को राशन ilu कर रहा है उसका विरोथ कर रहे हैं राहूल गांदी जी कहते कि न्या योजना लाओ गरीबों की खासरी हम पैसे डालो तो क्या भीक potencial बनानानी की आप कहरें कि भीकमंगा बना रहा है। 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 अनिता जी मैं आ रहा हूँ आपके बास। लगपजी। मेरा एक सवाल है आपसे दिल्ली एरपोर्ट गये हैं सर आप। दिल्ली एरपोर्ट के बाहर किसका नाम लिखा होता है वहाँ पर। आपने अच्छा समझ गया आपका मतलब सुन लिखा है। आपके रहें एरपोर्ट बेज दिया हो तो कॉंग्रेस सरकार ने दिया था उनको। तो इसका मतलब क्या बेज दिया एरपोर्ट। करनकों की ओर दे थी ढहर किंड़े गया शरकार को नुक्षान की ओर होता था उसके लिए निजी करनकों कर ने से काम किया लेकिं से थारे 900 PSU खड़े के इन्होंने एक भी PSU ख़़ा नहीं क्या यह पूछा जाए को आए कोई पैइटी बनाये को ना इननना आहिम बनाये सबस्क्राइब मुद्दे पर हमने बात नहीं की, बहुत सारे सवाल कुछे मैं भारती जनता पार्टी से इसका जवाब लूँगा लगपजी, मैं इसके जवाब लूँगा अभी वक्त एक ब्रेक का है, एक छोड़ा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद फिर ये चर्चा हमारी जारी है, मैं झाल